आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Tata Steel स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि जब से मर्जर की न्यूज आई है ये स्टॉक कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड में है। इस समय देखेंगे एक ब्रेकिंग न्यूज ट्रेंड हो रहा है कि Tata Steel mining become first Indian company to receive responsible chromium recognition. ये जो क्रोमियम रिकॉग्नाइजेशन है ये पेरिस बेस्ड कंपनी है जिसका नाम है इंटरनेशनल क्रोमियम डेवलपमेंट एसोसिएशन। जो मैग्नीज के अंदर देखेंगे Tata Steel mining limited TSML receive किया है प्रेस्टिजियस रिस्पॉन्सिबल क्रोमियम रिकॉग्नाइजेशन किया गया है और ये पहला फर्स्ट इंडियन माइनिंग कंपनी है जिसको इस प्रकार से प्रेस्टिजियस इंटरनेशनल रिकॉग्नाइजेशन किया गया है। इसके बाद देखें तो Tata Steel मर्जर को लेकर के फिच का रेटिंग काफ़ी पॉजिटिव है और लॉन्ग टर्म में इसका इंपैक्ट माना जा रहा है कि कॉस्ट सेविंग होगा, इबिटा इंक्रीज होते हुए दिखेगा। इसका इंपैक्ट शॉर्ट टर्म में थोड़ा आपको निगेटिव इसीलिए भी दिख रहा है क्योंकि इसके ट्रेंड को देखें तो पिछले वन वीक में ना केवल Tata Steel more than four percent correct हुआ, इवन मेटल सेक्टर में ही यह गिरावट दिखी, जिसका एक सिंपल सा कारण है कि ग्लोबली मार्केट वीक है रिसेशन को लेकर के, जिसके कारण ये गिरावट दिखी है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर बिल्कुल भी इग्नोर करे जब तक ये वीकली टाइम फ्रेम में आउट परफॉर्म नहीं करता है अपने सेक्टर को। इस समय शॉर्ट टर्म ट्रेडर बचेंगे, लेकिन जो लॉन्ग टर्म ट्रेडर हैं उनके लिए खुशखबरी है कि इस डाउन ट्रेंड प्राइस पे एक डिस्काउंट प्राइस पे ये स्टॉक मिल रहा है। लॉन्ग टर्म ट्रेडर इसको सेल करने से बचे। हालांकि 90 के नियर अराउंड का एक बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख सकता है, जहां मिनिमम 50% तक के रिटर्न तो easily within three to six month में दिख सकता है।